वेलिकम बैक एक दफा फिर खुशामतीद सेग्मेंन हमारा है हमारे साथ आपा है अब मैं सेग्मेंट का नाम नहीं लूँगी और नाम इसली नहीं लूँगी क्योंकि अब हम सवाल आप से पूशने जा रहे हैं कि हाँ आप ये बताईए कि जो सेग्मेंट जिस जो हर हफते ह तो थोता है हर रोज हमारा कोई ना कोई 1500 होता है अग जो सेग्मेंट है उसका नाम क्या है उसका नाम大家都 थो कह थो कोomos करते चैनल के मौरा या जाम के होजा है हूं नाम क्रेमेंट हने हूं जा सकते हैं जाते हैं लोग जब कुछते हैं शादी को तो आप यह बताईए कि ऐसा रवया क्यों है और वाकई क्या शादी गुड़े-गुड़ी का खेल है नहीं ऐसा नहीं है यह गुड़ी-गुड़े का खेल ना कभी था ना कभी है अगर समझा गया है तो अपनी नादानी से समझा गया है शादी एक टैना नजट से देखते हैं लेकिन शादी जिणदगी का बहुत बड़ा फरीजा, जिणदगी की बहुत बड़ी खुशी और जिणदगी का सब्से बड़ां इमантиहान है सब्से बड़ां से बरां इमतिहान यह कितनी हुपसुरूद बात कियो अब आब देखो हम जब है कि जब हम अपनी बेटियों की और बेटों की शादियां करते हैं और उसके उपर लाकों नहीं बलके कुछ तो करोरो रुपया खर्च करते हैं ठीक है उसका तो तसवर ही ना करो ना तो मुरूर लरस जाती है मैं उसकी भी बताऊंगी कि कैसे कैसे लोग पैसे खर्च करते हैं इतना कुछ खर्च करते हैं लेकिन अपनी बेटी को खास तोर से उस इम्तिहान के लिए तयार नहीं करते जिस पर उसको भीजा जा रहा है और जो उसकी जिन्दगी भर का इम्तिहान है और जिसका रिजल्ट भी उसकी पूरी जिन्दगी तमाम हो जाने के बाद निकलना है दो साल में तो नहीं आना चार साल में तो नहीं आना ये पूरा है तो वो उसको उसको जहनी तोर पे तैयार नहीं करते लेकिन हमारा जो जमाना गुजरा है ना बैसे मुझे इतना कदीम ना समझ ले ना तो हमारा जा ज gäller जमाना गुजरा है और हमारे जैसी माईं अब भी है जो बात बात में बचीयों को कहती है कि बेटा ये सुस्राल में जा के इस तरह नहीं करते सुस्राल में जा के इस तरह नहीं करते शोहर के साथ खास तोर पे जो बड़ी जबान दराज लड़कियां होती है तेज जबान होती है मेरे घर में एक बच्ची आई वो मेरी बड़ी मदाह थी तुम्हारी तरह मुझे जान कहती थी तो फिर कहती है कि तो फिर ना मेरी किताबें देखी और बड़ी खुश हुई मिलके मेरे आटोग्राफ्स लिए और बातों बातों मुझे कहने लगी मैं बहुत जिद्धी हूँ मैं जब अपनी आई पर आजा हूँ तो मैं अपनी बात म अपन वाले थी हूँ मैं तो अपने माबाप को इतना तंग करती हूँ मैं बहुत जिद्धी हूँ इसको बड़े फखर से वह बयान कर रही जब उस बच्ची ने बहुत दफा का और शेकल भी उसकी बड़ी अच्छी थी तो मैंना ठीक है हसीन बच्चियां जो होती है वो यह बार बार कहें फिर मैंने उसको बताया मैंने का वेटा मेरी बात सुनो आप सुबा से मेरे पास बैठी है अच्छा लग रहा है आप बड़े अच्छे वालदैन की बच्ची हैं प्यारी बच्ची हैं लेकिन यह बात आपकी मुझे अच्छी नहीं लगी आपने मैंने का शादी में जिद काम नहीं आती शादी में जिद शादी की दुश्मन है कितनी खुबसूरत बात है और जिद कोई मानता नहीं है तो एक मुझे और वाक्या याद आ रहा है बड़ा प्यारा तुम कहो तो तुम्हें सुनो एक दफ़ा मैं औस लो गई हुई थी अप जिद बाजी आपका प्रोग्राम मुझे बहुत पसंद है लेकिन यह है ना कि आपका वो इस्ताइल नहीं है जो और चैनलों पर बहुत ऐसे होता है ना आप बहुत अच्छी हैं लेकिन बड़े नरम दिल से और बड़े प्यार से बात करती है ना थैंक यू सो माच आपको जिद प्यार से बात कर रही है कि मेरे दिल चारह मैं वारी वारी जाओं मैं आपके उपर वारी वारी क्यों कि बस मुझे आइसे हम लोगों को ऐसे बहुत पसंद है ना थैंक यू क्या अच्छा पहले तो मुझे मेरी सहे लिए बताओ के सवाल पूछा गया है कि खुशनसी आपके लिए खुशनसीबी क्या है अभी तो मैं पढ़ रही हूं खुशनसीबी वह होती है ना कि वाले देन के घर में होना तो उनकी दौआइँ चाहिए और आपावाली बात जब इनसान की शादी हो जाती है तो फिर उस घर में जाते है तो फिर उनकी खर्दमत करना उनक अगर मुझे आपसे ही कहना है कि जिन्दीग कोई भी लंभा हो, कोई भी मरहला हो, कोई भी वक्त हो, बस खुश रहो और अपने नसीब पर खुश रहो, मेरा खाला यही खुश नसीबी है, यह आपा इस पर पता नहीं करती है कि नहीं करती है, बट मुझे लगता है कि यही है तो और कुछ कहोगे दिल की अपनी? बस दिल की यह है कि मुझे आपका सूट बहुत पासले है तैंक यू सो मच शुक्रिया बढ़ शुक्रिया कॉल करने का है वने पलस दे और एक और हमाई साथ कॉलर जिन्हों ने जवाब देना है इसी सवाल का कहा बहुत सारी कॉल जारी आपा इस सवाल के लिए जरूर जरूर मेरी कौन से सहली है नूर बाट कर दिल एक दिल्म नूर किया जवाब आपके पास अ अ आग क्यूरम का नाम पुछ आपमें गॉता गुदी का थेल ओ इस होटल वन का किक आपका हुआ वहाँ पर अब्टाब आप पॉच्छेगा जी और चीज कहना जाओंगी हाँ अब भी हम किसी चीज को पॉजिटिव वे में सोचें तो वह हमें अपनी खुछने सीबी लगती है सही और इसके बारे में एक शेयर किमना चाहूंगी अपने लोगता है चलो यो यो कर ले अभल मैं पहलो नूर आपने लोगता है अभल या को प्फुरूर से टल्राब चाहर हां यह चुह पता है अब अरूज तुम क्या कर रही हो एल आप च्छीयां कॉल कर रही है यह एकخास क्लास से त Taylor C से लिक दो यह इसगे चैना के है वो बटयू नो घुचिया हैं बशेद गर की चार दिवारी में रहती हैं वालfact मेरि धेृ कि ताबेदार हैं और टिपिकल सबैसे उनकी है। तुम उनके करीब जा रही है वो तुम्हारी सहेलियां बन रही है तुम पता है तुम कितना अच्छा काम कर रही हो तुम इन में रोशनी पहला रही हो इनके बात करने के अंदाज से मुझे पता चल रहा है यह किसकी बच्ची है और कैसे परवरिश की जा रही है इन बच्ची और ऐसी रोश्टी पहला रही हैं कि आने वाले वक्त में हर दरफ नूरी नूर होगा बल्कुल नूर आपको एक दफा फिर बहुत मुबारिक हो नूर एप्ताबाद में रहती है और इन्शालह होटेल वन का केक इन्शालहापके घर पर डिलिवर होगा और जब खाओ तो हमें याद रखने। उनसे कहो कि अपनाबाद शहर मुझे बहुत पसंद है। मुझे खुद बड़ा पसंद है। अच्छा आप बता रही थी अपना किसी एक और एक अजीब बात मैं आपको बता रही थी। तो मैं पता है मुलकों मुलकों में जाती हूँ, सफर करती हूँ और वहां भी लोग मुझे मिलते हैं और मुझे से मश्वरें। एक दफ़ा मैं वहां ओसलो में थी। तो वहां उन्होंने युनिवस्टी में मेरा एक लेक्चर रख दिया इसलाम के उपर। तो मैं अपने आपको कोई दीनी आलम समझती हूँ जा कुछ हूँ तो उन्होंने का नई जी हमने तो आप ऐसे राइटर आप आई हैं तो यहां मुफ्तलिफ मजभाब के लोग हैं तो हमने औरत के हकुक के उपर आपका एक लेक्चर रख रख आप इंग्लिश में लेक्च जैसे वहां का महाल है लड़की के साथ लड़का लड़की के साथ लड़का इस सी तरह बैटे हुए पुआ पूर है हुआ कोई बियर पी रहा कोई कुछ पी रहा वाह तो पीने पूने पे कोई पाबंदी नहीं पूर धा दिया और मैं वहा थोho सोचने लगी कि यह आला मै सुरह निसा के हوالے से यह बात करूंगी खैर, अब वो लंभी बात है आपके आपर सवाल जवाब होगे जैसे हुते हैं खैर बिल्दा कर अंदर जाकर बैठ की पाकिस्तानी shooter भारे में की उत्यूuchen शिसा Face के का निका खार rubber औरत के हकुग पर बाज शुरू करते करते वहां पर पहुंच गई जहां पर औरतों के लिए है कि उनको अपने शोहरों की कितनी इतराम करना चाहिए और उनकी अमानतों को संभाल के रखना चाहिए औरत के करेक्टर के बाले में खुबसुत बात थी मैंने वह बयान कर दी तो मुझे हैरत यह हुई कि वह पाद में हम चार लोग थे हरेक ने लग-अलग मौज़ू पे तो सारे सवाल मिसिस रहमान के लिए आने लगया है वहां एक लड़की बैठी थी इंतहाई खुबसूरत जो हुसन की तारीफ है तो वह खड़ी हुई तो कहने लगी कि I have one question for Mrs. रह्मान तो वह आगई उनको माइक बुला तो कहने लगी मेरा ये नाम है I am from Turkey okay she was from Turkey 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 असे थी बड़ी खुबस्वत बची सवाल किया था उसने मुझे कहा कि आपने कहा है कि मैंने मैंने शोहर की ताबेदारी के बारे में और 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 अवरत के character की बात है ना character building के अवाले से कुरान पार मोजे आके कहती है वहां खड़ी हो के मुझे कह रही है जो कुछ उसने कहा कि मैं तुर्किया से उपहले बताया किस मुल्क से हूँ अचापक क्या बात क्या कही उसने उसने कहा कि मैं वागई शुड आयू अबे माई हस्बेंड अ कि अब भी मैं तो कोई मौला ना हूँ नहीं कि मैं हवाले दूँ मुझे तो नफसियाती तौर पर बच्ची ओक जवाब दिया तो जब बहुत देर तक बहुत तो पिर मैंने उसको कहा और लोगों ने बड़ी क्लापिंग कि जब उसको तरजमा नहीं करना पड़ा तो मैंने को ये कहा अब मैं अपनी बच्ची ओ के लिए और बहुत सी बेहनों के लिए जो उर्दो समझती हैं मैंने उसको ये कहा कि प्यारी बेटी तू इतनी खुबसूरत है तू इतनी हसीन है आज खड़ी होके तू काइनात की किसी चीज़ के बारे में इंकार कर दे लोग मान ले क्योंके मैंने देखा था तेरी मेज पर तेरे चाहने वाले बहुत बैठे थे और इस उमर में बचियां यही सोचती है जो तूने सोचा है पर मेरा एक मशवरा है तेरे लिए क्या मैंने का कभी मुहबत ना करना कभी मुहबत ना करना तू मुहबत करने के एहल नहीं है तो तो कहती यह क्यों? मैंनु कहा इसलिए, इताओ गुजारी है, महबद तो शर जुकाना है, महबद तो कदबों में बेटना है महबद तो ऑसार है और महबद में जो आपका महभूब चाहता है वो आपड़ते हैं इसलिए क्या आप कहते हैं क Cornfl corre से महबबत करते हैं तो उस तरह करते हैं जैसे अल्ला चाहता है तो तुम्हारा हस्बंड या तुम्हारा महबूब या तुम्हारा मतलूब तुम से चाहेगा तुम ऐसी महबबत करो जैसी वो चाहता है और तुम चाहोगी वो ऐसी महबबत करे जैसे वो चाहता है ये गीवन टेक का मौामला है पर तू तो सर नहीं जुका सकती ताविदारी में तो बेतर है कि महबत करना तू नहीं है तू नहीं जुका सकती तू नहीं जुका सकती महबत तो सर जुकाती है तो बस ये जो जो महबत करना चाहता है चाहे वो मर्द हो या औरत इन जेनरल बात हो रही है जब महबत कर लेते हैं तो आप सबमिट कर जाते हैं तो इतनी खुबसूरती से आपा ने उसको समझा भी दिया दिल की बात भी कह दी और उसकी सुन भी और यह जो बाते हैं यह मोती हैं आपा के मुझ से निकलने वाली हर बात मोतियों की मानने ज़रा इनको सुनिये समझी और अमल कीजिये और अपनी जिंदगी में बदलाव देखिये यहां पे ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद एक बहुत ही इंपोर्टन्ट कॉल है हमारे स आपर अपर इस प्रेक